हाँ क्या हो गया? आवाज आ रही है क्या? देखो चेक करो। हेलो, सभी लोगों को आवाज आ रही है? हाँ भाई लोगों, सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। मैं सोनू चौहान आप सभी का हार्दिक अभिनंदन स्वागत करता हुआ Satyam Classes के इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज अपना जो टॉपिक चल रहा है लोक देवी, उस टॉपिक को अपन समापन की ओर करने वाले हैं। सब लोगों को आवाज आ रही है? यस।
Satyam Classes के इस यूट्यूब चैनल पर।
हाँ जी कुलदीप जी, राम राम भाई,
तो दोस्तों आज अपना जो टॉपिक चल रहा है लोक देवी, टॉपिक को अपन समापन की ओर करने वाले हैं।
धन्यवाद। केडी जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
सब लोगों को आवाज आ रही है? यस।
नमस्कार भाई, नमस्कार।
Satyam Classes के इस
अपन पढ़ने वाले हैं लोक देवी। क्या पढ़ने वाले हैं? लोक देवी। और आज अपनी जो लोक देवी होगी वो लोक देवी होगी साहब आवड़ माता। कौन सी माता होगी? आवड़ माता। कौन सी माता है दोस्तों? आवड़ माता। एक बार सारे जुड़ जाइए।
यूट्यूब चैनल पर कौन सी माता होगी?
मेरे को कुलदीप जी दिखाई दे रहे हैं,
आवड़ माता।
ठीक है, ध्यान दीजिए। आवड़ माता जी के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं आवड़ माता को नमन करता हुआ, उनके चरणों में शीश नवाता हुआ मैं उनके बारे में आपको बताना जा रहा हूं, ठीक है ना, आवड़ माता जी के बारे में। वैसे तो आवड़ माता जी के बारे में मैं चर्चा करूं इसके योग्य तो मैं हूं नहीं, इनकी महिमा बड़ी अपरंपार है। आवड़ माता है, मेरी ये आराध्य देवी है, इनका आशीर्वाद मेरे ऊपर है, इसलिए विशेष आशीर्वाद है माता जी का। आवड़ माता, ध्यान देना, आवड़ माता जी का जन्म चेलक गांव, चेलक गांव बाड़मेर में उनका जन्म हुआ। तो आवड़ माता जी का जन्म हुआ था चेलक गांव बाड़मेर। कौन सा गांव? चेलक गांव बाड़मेर। और चेलक गांव बाड़मेर के अंदर एक चारण परिवार रहा करता और उन चारण जी का जो नाम था मामड़ जी चारण। इनके पिता का नाम था मामड़ जी चारण, मामड़ जी चारण। और इन मामड़ जी की जो पत्नी थी उनका नाम था मोहवती। इनकी पत्नी का नाम क्या है? मोहवती। तो मामड़ जी चारण और मोहवती, इन दोनों के सात बेटियां जन्म लेती हैं। तो इन दोनों के कितनी बेटियां थी? सात बेटियां। और सातों बेटी जन्म लिया, उनमें सबसे बड़ी बेटी हुआ करती आवड़ माता। कौन सी हुआ करती? आवड़ माता। तो आवड़ माता का जन्म चेलक गांव बाड़मेर में है। मामड़ जी चारण पिता का नाम है और माता का नाम क्या है? मोहवती। कितनी बेटियां थी? सात बहना। और आवड़ माता की सात बहनों की पूजा होती है। आवड़ माता की सात बहनों की पूजा होती है। ध्यान देना, आवड़ माता कौन सी माता है? आवड़ माता। आवड़ माता, ये सात बहनें थी और सात बहनों की संयुक्त रूप से पूजा होती है। संयुक्त रूप से क्या होती है? पूजा। उसे कहा जाता है मावलिया माता या महामाई माता, महामाई माता या मावली माता। तो आवड़ माता की सात बहनों की संयुक्त रूप से पूजा होती है, उसे क्या कहा जाता है? मावलिया माता या महामाई माता या मावली माता। सात रूपों की पूजा करना या सात रूपों के ढालना, वो कहलाता है ढाला। क्या कहलाएगा? ढाला। आवड़ माता के सात जो रूप हैं उनको अपन पातड़ी में जब पहनते हैं उसे क्या कहा जाएगा? ढाला। क्या कह रहे हो कुलदीप जी? सर सीईटी में बढ़िया पढ़ा पढ़ाते थे, सीईटी में बढ़िया पढ़ाते थे। धन्यवाद भाई कुलदीप, बढ़िया पढ़ाए जब तो प्रश्न मिले आपको सीईटी के। तो आवड़ माता की सात बहनें हैं, संयुक्त रूप से पूजा होती है और उन्हें मावलिया या महामाई माता कहा जाता है। आवड़ माता के बारे में ऐसा कहते हैं कि ये भाटी राजवंश की कुलदेवी है।
भाटी राजवंश की कुलदेवी। कौन से राजवंश की कुलदेवी है? भाटी राजवंश की कुलदेवी, या मूल रूप से मैं कहूं तो राजपूतों की कुलदेवी कहा जाता है इन्हें, राजपूतों की कुलदेवी। इन्हें चारण समाज की कुलदेवी भी कहा जाता है। चारण समाज की क्या कहा जाता है? कुलदेवी। अगर आपके सामने ऑप्शन आए कि चारण समाज की कुलदेवी करणी माता या आवड़ माता, याद रखना दोस्तों, आवड़ माता चारण समाज की कुलदेवी है, करणी माता भी है, लेकिन करणी माता आवड़ माता का ही एक रूप था तेमड़ा राय, उनकी उपासना करती थी। तो सबसे बड़ी अगर चारण समाज में उनको देवी हुई है तो उनका नाम क्या है? आवड़ माता। क्या नाम है? आवड़ माता। आवड़ माता के कुछ उपनाम है। आवड़ माता के उपनाम, तो आवड़ माता के उपनाम एक तो याद रखना घंटियाली माता, चेलकनेस, चेलक नेस माता, डूंगर राय माता, सवांगिया माता, ठीक है ना, और इन्हें कहा जाता है तेमड़ा राय माता। क्या कहा जाता है? तेमड़ा राय माता। तो दोस्तों शेयर करो इसको, ठीक है। आगे देखना, भादरिया माता और गिरवरी माता, गिरवर राय माता, गिरवर राय माता, और इन्हें कहा जाता है सुंदा माता। कौन सी माता? सुंदा माता, ठीक है। इन्हें कहा जाता है मामड़ियाड़ी माता, मामड़ियाड़ी माता। इन्हें क्या कहा जाता है? मामड़ियाड़ी माता, मामड़ियाणी माता। इन्हें क्या कहा जाता है? मामड़ियाणी माता। तो अपनी जो आवड़ माता है, ये आवड़ माता के उपनाम है। सर थोड़े मोटे अक्षर लिखे, अच्छा धन्यवाद भाई कुलदीप, थोड़े मोटे अक्षर लिखते हैं, कोई बात नहीं, सॉरी। तो घंटलियाली माता है, चेलकनेश माता है, डूंगर राय माता है, सवांगिया माता है, तेमड़ा राय माता है, भादरिया माता है, गिरवर राय माता है, सुंदा माता है और मामड़ियाणी माता। किसके उपनाम है? आवड़ माता के। ये आवड़ माता के इतने उपनाम है, इन रूपों के रूप में, इन रूपों के रूप में आवड़ माता की पूजा की जाती है। तो ध्यान रखना दोस्तों, आवड़ माता का मंदिर, आवड़ माता का मंदिर, आवड़ माता के सर्वाधिक मंदिर पड़ते हैं जैसलमेर में। कहाँ है साहब? जैसलमेर। आवड़ माता के सर्वाधिक मंदिर कहाँ है? जैसलमेर। और मैं कह रहा था आपसे कि आवड़ माता की जब सात बहनें हैं, कितनी बहनें हैं? सात बहनें। जब उन सात बहनों की संयुक्त रूप से पूजा करते हैं, सात बहनों की, सात बहनों की, सात बहनों की जब संयुक्त रूप से पूजा करते हैं, कौन से रूप से पूजा? संयुक्त रूप से पूजा करते हैं, पूजा करते हैं, तो उसे अपन ने क्या कहा था? मावली माता, मावलिया माता या महामाई माता, या क्या कहा था? महामाई माता। और याद रखना, इन्हीं महामाई माता को कहा जाता है दोस्तों शिशु रक्षक देवी। इन्हें क्या कहा जाता है? शिशु रक्षक देवी, या इन्हें कहा जाता है बच्चों की संरक्षिका। इन्हें क्या कहा जाता है? बच्चों की संरक्षिका, या इन्हें कहा जाता है शिशु रक्षक देवी। तो इन्हें क्या कहा जाता है? बच्चों की संरक्षिका या शिशु रक्षक देवी। और इन्हें कहा जाता है पालनों वाली देवी। क्या कहा जाता है मित्रों? पालनों वाली देवी। तो याद रखना, इन्हें क्या कहा जाएगा? बच्चों की संरक्षिका, शिशु रक्षक देवी या पालनों वाली माता। और याद रखना, मावली माता या महामाई माता का जो मंदिर है वो मंदिर है सामोद। कहाँ है? सामोद। और सामोद कहाँ है? चौमू में। सामोद कहाँ है? चौमू। याद रखना, ये सातों बहनों का मंदिर है, ये कहाँ है? सामोद चौमू के अंदर। तो इन्हें क्या कहा जाता है? पालनों वाली माता। तो आवड़ माता के सर्वाधिक मंदिर कहाँ है? जैसलमेर में, ठीक है ना। और सातों बहनों की संयुक्त रूप से क्या होती है? पूजा। इसे क्या कहा जाता है? मावलिया या महामाई माता। और इन्हें क्या कहा जाएगा? शिशु रक्षक या पालनों वाली देवी और बच्चों की संरक्षिका। दोस्तों अब देखो, एक समांगिया माता आपने पढ़ ली, एक तेमड़ा राय माता जैसलमेर में है। तेमड़ा राय माता कहाँ है? जैसलमेर में। आपने सुंदा माता पढ़ लिया, कौन सी माता पढ़ ली? सुंदा माता पढ़ ली। अब सुनना, तेमड़ा राय माता, तेमड़ा राय माता कौन सी माता है? तेमड़ा राय माता। तो दोस्तों तेमड़ा राय माता जी का मंदिर जैसलमेर में है। कहां पर है? जैसलमेर में। और इन्हें आवड़ माता का अवतार मानते हैं। इन्हें आवड़ माता का क्या मानते हैं? अवतार।
आवड़ माता का अवतार माना जाता है। तो मित्रों किसका अवतार माना जाता है? आवड़ माता का। तो दोस्तों याद रखना, इन्हीं तेमड़ा राय माता को किसका अवतार माना जाता है? आवड़ माता का अवतार माना जाता है। और मित्रों इन्हीं तेमड़ा राय की पूजा कौन करती थी? इनकी पूजा कौन करती थी? करणी माता। तो इनकी पूजा कौन करती थी? करणी माता। करणी माता किसकी पूजा करती थी? इनकी। तेमड़ा राय माता किस, तेमड़ा राय माता की पूजा कौन करती थी? करणी माता। तो एक कौन सी माता है? तेमड़ा राय माता। तो याद रखना, तेमड़ा राय माता का मंदिर कहाँ है? जैसलमेर के अंदर है। और दोस्तों इन्हें आवड़ माता का अवतार माना जाता है। ठीक है मित्रों, आगे चलते हैं। आगे एक माता जी है हिंगलाज माता। कौन सी माता है? हिंगलाज माता। हिंगलाज माता के बारे में सुनो। हिंगलाज माता का जो मुख्य मंदिर है ल्यारी गांव। कौन सा गांव? ल्यारी गांव। और ये ल्यारी गांव पड़ता है मित्रों बलूचिस्तान। कहां पड़ता है? बलूचिस्तान। और बलूचिस्तान कहां है दोस्तों? पाकिस्तान। बलूचिस्तान कहां है? पाकिस्तान। तो हिंगलाज माता का जो मुख्य मंदिर है वो ल्यारी गांव बलूचिस्तान पाकिस्तान पड़ता है। कहां पड़ता है? ल्यारी गांव बलूचिस्तान पाकिस्तान में। आपने कहानी सुनी होगी, भगवान शिव। कौन है? भगवान शिव। और शिव का विवाह हुआ था सती के साथ में, महासती के साथ में। और महासती के पिता का नाम था राजा दक्ष। क्या नाम था? राजा दक्ष। क्या नाम है भाई? राजा दक्ष। तो याद रखना, महासती का विवाह शिव के साथ हुआ और इनके सती के पिता का नाम क्या था? राजा दक्ष। राजा दक्ष शिव से बड़े नाराज थे। राजा दक्ष किससे नाराज थे? शिव से बड़े नाराज थे। और ऐसा कहते हैं कि एक बार राजा दक्ष ने एक धार्मिक अनुष्ठान किया और उस अनुष्ठान के अंदर किसको नहीं बुलाया? शिव को। और किन को बुला लिया? सती को। तो ऐसा कहा जाता है कि उस धार्मिक अनुष्ठान में, उस धार्मिक अनुष्ठान में राजा दक्ष ने, राजा दक्ष ने किसका अपमान किया? भगवान शिव का। और जब भगवान शिव का अपमान किया तब ऐसा कहते हैं कि जो सती थी उस हवन कुंड में कूद जाती है और उस हवन कुंड में कूद कर वो जब जलने लगी, इस बात की किसको सूचना मिली? शिव को। तब ऐसा कहते हैं कि शिव ने उस हवन कुंड से किसका शव निकाला था? सती का। और सती का शव निकालकर भगवान शिव ने किया तांडव नृत्य। क्या किया? तांडव। तब ऐसा कहते हैं कि भगवान विष्णु ने अपने चक्कर से इस सती के सात टुकड़े किए थे।
इस सती कितने टुकड़े किए थे? सात। तो दोस्तों याद रखना, जो सती थी उनके सात टुकड़े हुए। जो ललाट था ब्रह्मरंध्र, वो ब्रह्मरंध्र किस स्थान पे आके गिरा था? ल्यारी गांव। और ल्यारी गांव कहां पड़ता है? बलूचिस्तान, पाकिस्तान में। इन माता को कहा जाता है राजस्थान में आदि शक्ति पीठ। इन्हें क्या माना जाता है? आदि शक्ति पीठ। ऐसे मानना जैसे भारत में वैष्णो देवी है, जैसे भारत में क्या है? वैष्णो देवी, वो भारत में आदि शक्ति पीठ है। ठीक उसी प्रकार से आदि शक्ति पीठ कौन सी माता है? हिंगलाज माता। कौन सी माता है? हिंगलाज माता। और हिंगलाज माता को भी कहा जाता है मित्रों चारण समाज की कुलदेवी, चारण समाज की कुलदेवी। और ऐसा कहा जाता है कि बाद में हिंगलाज माता ने यह कहा कि जो मैं अवतार लूंगी या मेरे जो वंशज होंगे या मेरा अवतार होगा या मेरे वंशज होंगे, वो किस समाज में जन्म लेंगे? चारण समाज में। तो जितनी भी चारण समाज में लोक देवियां हुई है वो ज्यादातर किसका अवतार है? हिंगलाज माता का। लेकिन वर्तमान में अपने मैं राजस्थान की बात करूं तो राजस्थान में इनका मंदिर है लोदरवा गांव। कौन सा गांव? लोदरवा गांव। और लोदरवा गांव कहां पड़ता है मित्रों? जैसलमेर। लोदरवा गांव कहां पड़ता है? जैसलमेर। तो याद रखना, राजस्थान में इनका प्रसिद्ध मंदिर कहाँ है? लोदरवा गांव, जैसलमेर। ये आदि शक्तिपीठ के रूप में पूजी जाती हैं। कौन सी माता? हिंगलाज माता। और दोस्तों याद रखना आपको राजस्थान में एक मंदिर है शीला देवी का। कौन सी देवी का? शीला देवी का। और एक मंदिर है कैला देवी का। एक शीला देवी का और एक मंदिर कौन सा है? कैला देवी का। इन दोनों मंदिरों के अंदर, इन दोनों मंदिरों के अंदर शीला देवी के साथ और कैला देवी के साथ में किसकी मूर्ति लगी हुई है? हिंगलाज माता की। किस माता की मूर्ति लगी हुई है? हिंगलाज माता की। तो याद रखना मित्रों कि शीला देवी और कैला देवी के मंदिर में, शीला देवी और कैला देवी के मंदिर में किस माता जी की मूर्ति लगी हुई है? हिंगलाज माता की। और हिंगलाज माता को शराब का भोग लगाया जाता है। किसका भोग लगाया जाता है? शराब का। याद रखना, हिंगलाज माता को किसका भोग लगाते हैं दोस्तों? शराब का लगाया जाता है। ठीक है मित्रों, आगे चलते हैं। तो ये कौन सी माता होगी? आगे देखो, एक तेमड़ा राय माता जी की बहन का नाम है लोंगी वाली माता। कौन सी माता है? लोंगी वाली माता। और लोंगी वाला गांव, लोंगी वाला गांव, और ये लोंगी वाला गांव कहां पड़ता है? जैसलमेर। लोंगी वाला गांव कहां पड़ता है? जैसलमेर। तो याद रखना, लोंगी वाली माता कहां है? लोंगी वाला गांव जैसलमेर। और मित्रों इन्हें कहा जाता है तेमड़ा राय माता की छोटी बहन। ये तेमड़ा राय माता जी की छोटी बहन है।
माता जी की क्या है ये? छोटी बहन। तो तेमड़ा राय माता जी की छोटी बहन का नाम क्या था? लोंगी वाली माता। कौन सी माता थी भाई? लोंगी वाली माता। तो लोंगी वाली माता का मंदिर कहाँ है? लोंगी वाला गांव जैसलमेर। कौन सा गांव मित्रों? लोंगी वाला गांव जैसलमेर। और इन्हें तेमड़ा राय माता की छोटी बहन भी कहा जाता है। तो लोंगी वाला गांव कहां पड़ता है? जैसलमेर में है। और तेमड़ा राय माता की ये क्या है? छोटी बहन है। आगे देखिए, एक माता आती वीरात्रा माता, एक माता जी आती वीरात्रा माता। और वीरात्रा माता का मंदिर है चौहाटन। और चौहाटन कहाँ है? बाड़मेर। तो वीरात्रा माता का मंदिर कहाँ है? चौहाटन बाड़मेर। वीरात्रा माता का मंदिर कहाँ है? चौहाटन बाड़मेर। और इन्हें भोपा जाति की कुलदेवी कहा जाता है। इन्हें क्या कहा जाता है? भोपा जाति की कुलदेवी। तो इन्हें क्या कहा जाएगा भाई? भोपा जाति की कुलदेवी। किन्हें कहा जाएगा? वीरात्रा माता को। ऐसा कहा जाता है कि इन माता जी की जो गर्दन है वो थोड़ी टेढ़ी है। गर्दन क्या है? टेढ़ी। इसलिए गर्दन टेढ़ी होने के कारण, गर्दन टेढ़ी होने के कारण, गर्दन टेढ़ी होने के कारण इनको इनको वाकल माता भी कहा जाता है। वाकल माता भी कहा जाता है। कौन सी माता कहा जाता है मित्रों? वाकल माता। तो गर्दन टेढ़ी होने के कारण, गर्दन टेढ़ी होने के कारण इन्हें क्या कहा जाता है? वाकल माता। याद रखना दोस्तों कि गर्दन टेढ़ी होने के कारण इन्हें क्या कहा जाता है? वाकल माता। देखो मैं आपको तीन चीज याद करा रहा हूं, ध्यान से सुनना। सिर्फ सिर की पूजा होती है सुंदा माता की। सिर की पूजा किसकी होती है? सुंदा माता की। खंडित रूप में पूजा होती है शीतला माता की। कौन सी माता की? शीतला माता की। और सिर्फ पीठ की पूजा होती है ब्रह्माणी माता सोरसेन बारह, सोरसेन बारह। और इधर माता जी गर्दन है टेढ़ी, गर्दन क्या है? टेढ़ी। ये कौन सी माता है? वीरात्रा माता। तो वीरात्रा माता का मंदिर कहाँ है? चौहाटन। चौहाटन का है साहब? बाड़मेर। और ये भोपा जाति की कुलदेवी। और गर्दन टेढ़ी होने के कारण इन्हें क्या कहा जाता है? वाकल माता कहा जाता है। एक माता और है भटियाणी रानी, भटियाणी रानी माता। और भटियाणी रानी माता है जसोल। और जसोल गांव कहां पड़ता है? बाड़मेर। जसोल गांव कहां पड़ता है मित्रों? बाड़मेर। तो भटियाणी रानी माता का मंदिर कहाँ है? जसोल गांव बाड़मेर। ठीक है ना। तो जसोल गांव बाड़मेर के अंदर ये जो जसोल के जो राजपूत हैं उनकी ये कुल देवी है। क्या है साहब? एक कुल देवी। ठीक है ना। जसोल के कोई शासक थे, उनकी दो पत्नियां थी। बाद में इनके बारे में लंबी कहानियां हैं, आपको नहीं ध्यान देना है, सिर्फ याद रखना है भटियाणी रानी माता जसोल गांव बाड़मेर। एक और है साहब रूपादे, कौन है? रूपादे माता। रूपादे माता का मंदिर है मालाजाल। रूपादे माता का मंदिर कहाँ है? मालाजाल। और मालाजाल कहाँ पड़ता है? बाड़मेर में। रूपादे माता का मंदिर कहाँ है? मालाजाल। और मालाजाल कहाँ पड़ता है? बाड़मेर। और इन्हें मारवाड़ में बरसात की देवी कहते हैं। मारवाड़ में किसकी देवी कहते हैं? बरसात की देवी कहते हैं। तो मारवाड़ में इन्हें क्या कहा जाता है? बरसात की देवी। तो मारवाड़ के अंदर बरसात की देवी किसे कहा जाता है? रूपादे को। मित्रों किसे कहा जाएगा? रूपादे को। और याद रखना, ये लोक देवता मल्लीनाथ जी की धर्मपत्नी थी। ये लोक देवता मल्लीनाथ जी की पत्नी थी। तो लोक देवता किसकी पत्नी थी? मल्लीनाथ जी की पत्नी। तो लोक देवता मल्लीनाथ जी और उनकी पत्नी दोनों देवी देवता हैं, पत्नी थी। तो लोक देवता मल्लीनाथ जी की पत्नी का नाम क्या है? रूपादे। और भटियाणी रानी का मंदिर का है जसोल गांव बाड़मेर। तो बाड़मेर में कितनी माता हो गई? तीन। कितनी माता हो गई? तीन। एक कौन सी विरात्रा, एक कौन सी भटियाणी और एक कौन सी है रूपादे। अपन चलने वाले हैं अंतिम लोक देवी की तरफ। सबसे पहले पढ़ना है अंता देवी। कौन सी देवी? अंता देवी। और अंता देवी का मंदिर कहाँ है? बीकानेर। कहाँ है दोस्तों? बीकानेर। तो अंता देवी का मंदिर कहाँ है? बीकानेर। और इन्हें कहा जाता है ऊंटों की देवी। क्या कहा जाता है? ऊंटों की देवी कहा जाता है, देवी कहा जाता है। तो इन्हें ऊंटों की देवी किसे कहा जाएगा? अंता देवी को। तो याद रखना दोस्तों, ऊंटों की देवी किसे कहा जाएगा? अंता देवी, बीकानेर। ऊंटों की देवी अंता देवी है। और गधों की देवी खलकानी माता है। गधों की देवी कौन सी है? खलकानी माता। और चूहों की देवी कौन सी माता है? करणी माता। कौन सी माता है? करणी माता। तो अब अपना अध्ययन करने वाले हैं लास्ट, जिनकी कृपा सबसे बड़ी रहती है, करणी माता। सारे के सारे जय बोलो करणी माता की जय। ठीक है ना? तो कौन सी माता है रे? करणी माता। अब अपना अध्ययन करेंगे करणी माता के बारे में। ध्यान से सुनना दोस्तों, ये अंतिम लोक देवी है। करणी माता का मुख्य मंदिर देशनोक बीकानेर में है। करणी माता का मुख्य मंदिर कहाँ है? देशनोक बीकानेर। तो करणी माता का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ हो गया? देशनोक बीकानेर के अंदर। कहाँ हो गया भाई? देशनोक बीकानेर। ठीक है, एक मिनट। तो करणी माता का प्रसिद्ध मंदिर है देशनोक बीकानेर। इनके जन्म के बारे में सुनना। इनका जन्म हुआ तेरह सौ सत्तासी ईस्वी, तेरह सत्तासी ईस्वी, सुआप गांव। कौन सा गांव? सुआप गांव। सुआप गांव। और सुआप गांव कहां पड़ता है? फलोदी। कहां पड़ता है? फलोदी। और फलोदी कहां है? जोधपुर। सुआप गांव फलोदी जोधपुर। और तिथि आश्विन शुक्ल सप्तमी। तिथि कौन सी है? आश्विन शुक्ल सप्तमी। कौन तिथि है भाई? आश्विन शुक्ल सप्तमी। पिता, पिता का नाम है मेहाजी चारण। पिता का नाम क्या है? मेहाजी चारण। ये कीनिया गोत्र के थे। कौन से गोत्र के थे? कीनिया गोत्र के। ठीक है। माता का नाम है देवल। माता का नाम क्या है? देवल कंवर। तो माता का नाम क्या हो गया? देवल कंवर। पिता का नाम क्या है? मेहाजी। माता का नाम देवल कंवर। बचपन का नाम, इनका बचपन का नाम, इनके बचपन का नाम था रिद्धू बाई। कौन सी बाई? रिद्धू बाई, या इन्हें कहा जाता है रिद्धि बाई। इनके बचपन का नाम रिद्धू बाई या रिद्धि बाई। तो करणी माता जी है। कौन सी माता जी है? करणी माता। और करणी माता का मंदिर कहाँ है? देशनोक। कहाँ है साहब? देशनोक। देशनोक कहाँ है? बीकानेर। जन्म तेरह सौ सत्यासी, सुआप गांव फलोदी, जोधपुर। पिता और तिथि आश्विन शुक्ल सप्तमी। पिता का नाम मेहाजी चारण, माता का नाम देवल कंवर, बचपन का नाम रिद्धूबाई या रिद्धिबाई। और इनकी बहन का नाम था गुलाब कंवर। बहन का नाम क्या था? गुलाब कंवर। बहन का नाम क्या है साहब? गुलाब कंवर। ठीक है। इनके पति का नाम, इनके पति का नाम था देपाजी बिट्ठू। देपाजी बिट्ठू ये बीकानेर के थे। कहाँ के रहने वाले थे? बीकानेर के। उस समय बीकानेर नहीं बसा है, बीकानेर बाद में बसा है। या रखना, बीकानेर बाद में बसा है। बीकानेर तो करणी माता के आशीर्वाद से बसेगा। तो पति का नाम क्या है? देपाजी बिट्ठू। अब सुनना कहानी थोड़ी सी। ऐसा कहते हैं कि करणी माता जी का विवाह कर दिया गया, वो अपने पति के साथ चली गई, ससुराल में रहती थी, लेकिन उनका जो जीवन था वो भक्ति की ओर जुड़ा हुआ था। भगवान की भक्ति करना, इसलिए अपने पति से कहा कि मैं गृहस्थी जीवन का त्याग करती हूं और भक्ति का मार्ग अपनाना चाहती हूं। इसलिए उन्होंने अपने पति को छोड़ दिया और अपने पति देपाजी बिट्ठू के साथ में, ध्यान रखना, करणी माता जी है, करणी माता जी की बहन का नाम है गुलाब कंवर। और करणी माता ने अपने पति का त्याग कर दिया भक्ति करने के लिए, और गुलाब कंवर का विवाह किससे करवा दिया? देपाजी से। किससे करवा दिया? देपाजी से। ठीक है, तो करणी माता ने किससे करवा दिया? देपाजी बिट्टू से। ठीक है दोस्तों, और इन्हीं गुलाब कंवर का विवाह किससे हुआ था? देपाजी बिट्टू से हुआ। और इन्हीं गुलाब कंवर और देपाजी बिट्टू के एक संतान हुआ, एक बेटा हुआ संतान, जिसका नाम था लखन। क्या नाम है? लखन। तो याद रखना, करणी माता ने, करणी माता ने विवाह के पश्चात, विवाह के पश्चात अपने पति का त्याग कर दिया और अपनी बहन गुलाब कंवर का विवाह किससे करवा दिया? देपाजी बिट्टू से। और देपाजी बिट्टू और गुलाब कंवर की संतान होती है, उसी का नाम क्या था? लखन। और मित्रों याद रखना, यही लखन कार्तिक पूर्णिमा के दिन, कार्तिक पूर्णिमा के दिन जो कोलायत में मेला लगता है कपिल मुनि का, कौन सा मेला? कपिल मुनि का, कपिल मुनि के मेले में, मुनि के मेले में ये भाग लेने गया था। कपिल मुनि के मेले में क्या लेने गया? भाग। और ये कहां लेने गया? कोलायत में। और कोलायत झील कहां है? उदय बीकानेर में। और इसी कोलायत झील में ये मेले के दौरान स्नान कर रहे थे लखन जी, और इनकी क्या हो जाती है? मृत्यु। तो लखन जी की क्या हो जाती है? इस झील में डूबने से मृत्यु। ऐसा कहते हैं तब से लेकर वर्तमान तक कोई चारण समाज का, विशेष रूप से देपावत गोत्र के जो चारण है, वो देपावत गोत्र के चारण किसमें भाग नहीं लेते? तो दोस्तों वो कपिल मुनि के मेले में भाग नहीं लेते। तो कपिल मुनि सांख्य ज्ञान के प्रवर्तक थे और इनका जो आश्रम है कोलायत झील के पास है, और इनके आश्रम पर क्या लगता है? कार्तिक पूर्णिमा को मेला, कपिल मुनि का मेला कहां लगेगा? बीकानेर के अंदर। अब ध्यान देना, इनके उपनाम है, एक तो इनको चारण समाज की आराध्य देवी कहा जाता है, चारण समाज की आराध्य देवी या कुल देवी, चारण समाज की आराध्य देवी या कुल देवी किन्हें कहा जाता है? करणी माता को। करणी माता लगभग एक सौ इक्यावन साल की उम्र में, करणी माता ने एक सौ इक्यावन साल की उम्र में समाधि ली थी। और एक सौ इक्यावन साल का आदमी बहुत बड़ा बुजुर्ग हो जाता है। अपने गांव में उसे कहते हैं डोकरा, डोकरी, तो इन्हें मारवाड़ में कहा जाता है डोकरी। क्या कहा जाता है? डोकरी। और इन्हें कहा जाता है किंकर माता। क्या कहा जाता है? किंकर माता। और ऐसा कहते हैं कि इनके मंदिर में, इनके मंदिर में चूहे अधिक पाए जाते हैं, ठीक है ना, इसलिए इन्हें कहा जाता है चूहों की देवी।
चूहों वाली माता। और ऐसा कहते हैं कि करणी माता के जो वंशज थे वो यहाँ सफेद चूहे के रूप में निवास करते हैं, उन्हें कहते हैं काबा, इसे कहते हैं काबा वाली देवी, काबा वाली देवी। क्या कहा जाता है? काबा वाली देवी। एक राजपूतों में गोत्र होता है शेखावत। राजपूतों में गोत्र कौन सा होता है? शेखावत। ऐसा कहा जाता है कि जो शेखावत हैं और इन शेखावतों के जो संस्थापक हैं राव शेखा जी। कौन है? राव शेखा जी। तो राव शेखा जी को जो आशीर्वाद प्रदान किया और एक युद्ध के अंदर जो शेखा जी की सहायता की, वो किसने की थी? करणी माता ने। करणी माता के आशीर्वाद से राव शेखा, राव शेखा युद्ध में जान बचाकर आए थे। तब से लेकर आज तक जो इनके वंशज हैं, इनके क्या है साहब? वंशज, वो इनकी क्या करते हैं? पूजा करते हैं। तो शेखावत राजपूत, शेखावत राजपूत समाज की आराध्य देवी, समाज की क्या है? आराध्य देवी। एक ध्यान रखना, अलवर रियासत है। कौन सी रियासत है? अलवर रियासत। उस अलवर रियासत की भी आराध्य देवी है ये अलवर रियासत। और अलवर का जो किला है बाला किला, उस बाला किला में इनका मंदिर बना हुआ है। अलवर रियासत की कुल देवी, आराध्य देवी, अलवर रियासत की आराध्य देवी, अलवर रियासत की आराध्य देवी कौन सी माता है? करणी माता। ऐसा कहते हैं कि जो राव बीका था, राव बीका जब जोधपुर से आया अपने पिता से नाराज होकर, तो राव बीका जी ने, राव बीका जी ने करणी माता के आशीर्वाद से जांगल प्रदेश में राठौड़ वंश की नींव रखी थी। करणी माता के आशीर्वाद से जांगल प्रदेश में राठौड़ वंश की क्या रखी भाई? नींव। और ऐसा कहते हैं कि बाद में उन्हीं के आशीर्वाद से बीकानेर शहर बसाया। तब से लेकर आज तक बीकानेर के राठौड़ को क्या करते हैं? पूजते हैं। तो ये बीकानेर के राठौड़ वंश की, बीकानेर के राठौड़ वंश की, बीकानेर के राठौड़ वंश की, बीकानेर के राठौड़ वंश की ये आराध्य देवी है साहब। बीकानेर के राठौड़ वंश की क्या है ये? आराध्य देवी। तो एक तो चारण समाज की कुल देवी, डोकरी माता, किंकर माता, चूहों वाली देवी, काबा वाली देवी, शेखावत राजपूतों की आराध्य देवी, अलवर रियासत की आराध्य देवी और बीकानेर के राठौड़ वंश की आराध्य देवी, ठीक है ना। और माता जी का ध्यान रखना, इन्हें इनके दाढ़ी मूछ आ गई थी तो इन्हें कहा जाता है दाढ़ी मूछ वाली माता। क्या कहा जाता है? दाढ़ी मूछ वाली माता।
दाढ़ी मूछ वाली माता। इन्हें क्या कहा जाता है? दाढ़ी मूछ वाली माता। तो मित्रों याद रखना, ये इनके क्या है साहब? उपनाम। किस देवी, कौन सी देवी के हैं? करणी माता के। आगे देखो, एक तो इनके मंदिर को कहते हैं मठ। इनके मंदिर को क्या कहते हैं? मठ। और इनके मंदिर में पाए जाने वाले सफेद चूहे इनके वंशज माने जाते हैं। सफेद चूहे वो क्या कहलाते हैं? काबा। इनकी जो आरती करते हैं उसे कहते हैं चिरजा। चिरजा को क्या कहते हैं? वो आरती क्या कहते हैं? चिरजा। और यह रखना इनका प्रतीक चिन्ह, प्रतीक चिन्ह, इनका प्रतीक चिन्ह है सफेद चील। कौन सा पक्षी है? सफेद चील। तो माता जी का प्रतीक चिन्ह क्या है? सफेद चील। मंदिर को क्या कहते हैं? मठ। और मंदिर में पाए जाने वाले सफेद चूहे क्या कहलाते हैं? काबा। और जो इनकी आरती क्या कहलाएगी? चिरजा। और प्रतीक चिन्ह क्या है? सफेद चील। इनकी कुल देवी, इनकी कुल देवी करणी माता की कुल देवी तेमड़ा राय माता थी। करणी माता किसकी पूजा करती थी? तेमड़ा राय माता की। ठीक है ना। तो मंदिर को कहते हैं मठ और काबा सफेद चूहे और चिरजा क्या कहलाती है? आरती। प्रतीक चिन्ह क्या कहलाएंगे? सफेद चील। कुलदेवी कौन सी है? तेमड़ा राय माता। इनके प्रिय भक्त, इनके प्रिय भक्त, इनके प्रिय भक्त थे दशरथ मेघवाल, जो इनकी गायें चराया करते और ठीक है ना, दशरथ मेघवाल। तो इनके प्रिय भक्त कौन है भाई? दशरथ मेघवाल। कौन सी माता के? करणी माता के। तो मंदिर को क्या कह दिया? मठ कह दिया। सफेद चूहे इनके वंशज होते वो क्या कहलाते हैं? काबा। और आरती क्या कहलाएगी? चिरजा। प्रतिचिन्ह सफेद चील। कुल देवी कौन थी इनकी? तेमड़ा राय माता। और प्रिय भक्त कौन थे? दशरथ मेघवाल। किसकी बात है? करणी माता की। ऐसा कहते हैं कि करणी माता ने निम्न शहरों की नींव रखी थी। शहर कह दो, दुर्ग कह दो, या रखना दुर्ग और शहर। एक तो जोधपुर शहर, एक बीकानेर शहर, इन दोनों की तो नींव रखी। इसके अलावा याद रखना एक अपना किला आएगा मेहरानगढ़ का किला। कौन सा किला आएगा? मेहरानगढ़ का किला। ठीक है ना, कौन सा किला आएगा भाई? मेहरानगढ़ का किला। और एक आएगा जूनागढ़ का किला, जिसे बीकाजी की टेकरी कहते हैं, जूनागढ़ का किला। जब राव बीका ने छोटा दुर्ग बनाया था तो उस किले की जो नींव रखी थी किसके द्वारा रखी गई थी? करणी माता के द्वारा। और करणी माता ने एक शहर बसाया, देशनोक शहर।
करणी माता ने कौन सा शहर बसाया है? देशनोक शहर। तो करणी माता ने जोधपुर बीकानेर शहर की तो नींव रखी, मेहरानगढ़ जूनागढ़ दुर्ग की क्या रखी भाई? नींव। और कौन सा शहर बसाया? देशनोक शहर बसाया। ऐसा कहते हैं कि करणी माता ने जो तपस्या की थी, क्या की थी? तपस्या। वो तपस्या की थी देशनोक के पास। कहां पे की थी? देशनोक के पास। और देशनोक के पास एक गांव है नेहड़ी गांव। कौन सा गांव है? नेहड़ी गांव। और इसी नेहड़ी गांव में रहकर में क्या करती है करणी माता? तपस्या। तो गनेरू की तालाब है यहाँ, इसी नेहड़ी गांव में करणी माता क्या करती है साहब? तपस्या करती है। क्या करती है? तपस्या। ठीक है, आगे देखो, करणी माता जी ने समाधि, करणी माता जी ने समाधि 1538 में, 1538 में ये ली थी देशनोक में। कहां पे ली भाई? देशनोक में। तो करणी माता जी ने समाधि कहां ली? देशनोक में। और कब ली भाई? चैत्र शुक्ल नवमी को, चैत्र शुक्ल नवमी को। तो करणी माता ने समाधि कब ली है? 1538 में, देशनोक बीकानेर में, चैत्र शुक्ल नवमी को। और यहीं पर इनका क्या बना हुआ है? मंदिर। तो इनका मंदिर कहाँ है? देशनोक। इनका मंदिर कहाँ है? देशनोक बीकानेर। तो करणी माता का मुख्य मंदिर कहाँ है मित्रों? देशनोक बीकानेर के अंदर है। तो करणी माता का मुख्य मंदिर कहाँ है? देशनोक बीकानेर। इसके मंदिर के निर्माण के बारे में सुनना, ऐसा भी कहा जाता है कि इसका मंदिर का निर्माण करवाया था करण सिंह ने प्रारंभ, ठीक है ना। फिर इसे पूर्ण करवाया सूरत सिंह ने। किसने करवाया? सूरत सिंह ने। किसने करवाया? सूरत सिंह ने। कुछ ये कहते हैं करण सिंह नहीं साहब, अनूप सिंह। ऑप्शन देख लेना और सवाल को हल कर देना, ठीक है। लेकिन इसका जो पूर्ण निर्माण करता है वो कौन है? सूरत सिंह। लेकिन अपने को याद रखना इसका वर्तमान स्वरूप, इसका वर्तमान स्वरूप। तो माताजी के मंदिर का वर्तमान स्वरूप दिया महाराजा गंगा सिंह, ये याद रखना है सिर्फ। तो माताजी के मंदिर का वर्तमान स्वरूप किसने दिया? महाराजा गंगा सिंह ने। तो करणी माता के जो मुख्य मंदिर देशनोक में है, इसका वर्तमान निर्माता कौन है? महाराजा गंगा सिंह। तो करणी माता के मंदिर का वर्तमान निर्माता कौन है? महाराजा गंगा सिंह। और ऐसा और, और भी कहा जाता है कि मंदिर में चांदी के किवाड़ है। क्या है? चांदी के किवाड़। तो ये चांदी के किवाड़ लगवाए थे अलवर के शासक। कहां के शासक? अलवर के शासक। और अलवर के शासक का नाम क्या है? बख्तावर सिंह। क्या नाम है मित्रों? बख्तावर सिंह। तो अलवर के शासक बख्तावर सिंह ने इस पर क्या लगवाए थे? चांदी के किवाड़। तो अलवर के शासक बख्तावर सिंह यहाँ क्या लगवाते हैं? चांदी के किवाड़। और इसका मुख्य दरवाजा, करणी माता के मंदिर का मुख्य दरवाजा, और करणी माता के मुख्य मंदिर का दरवाजा सेठ चांदमल डड्डा।
सेठ चांदमल ने। किसने बनवाया? सेठ चांदमल ने। तो करणी माता ने समाधि कहां पे ली है? देशनोक में। समाधि कहां पे ली भाई? देशनोक। देशनोक कहाँ है? बीकानेर। और यहीं पर इनका क्या बना हुआ है? मंदिर। और मंदिर, मुख्य मंदिर का है देशनोक बीकानेर, करण सिंह या अनूप सिंह। लेकिन पूर्ण निर्माणकर्ता कौन है? सूरज सिंह। वर्तमान स्वरूप किसने दिया? महाराजा गंगा सिंह ने। और चांदी के किवाड़ अलवर के शासक बख्तावर सिंह ने। और मुख्य दरवाजा सेठ चांद चांदमल। किसने करवाया? सेठ चांदमल ने। ठीक है, अब लगेगा मेला। क्या लगेगा? मेला। और इनका मेला लगता है चैत्र शुक्ल, चैत्र व आश्विन नवरात्रों में। चैत्र व आश्विन नवरात्रों में। किसमें लगेगा? चैत्र व आश्विन नवरात्रों में। तो इनका मेला कब लगेगा भाई? चैत्र व आश्विन नवरात्रों में। इनके मंदिर के पास में ही दशरथ मेघवाल का मंदिर है और उसी दशरथ मेघवाल के मंदिर के पास में रखी हुई है सावन भादो कड़ैया। सावन भादो कड़ैया स्थित है, कड़ैया स्थित है। क्या स्थित है भाई? सावन भादो कड़ैया। तो इनके मंदिर में क्या स्थित है दोस्तों? सावन भादो कड़ैया। तो इनका मेला कब लगेगा? चैत्र व आश्विन नवरात्रों में। और मंदिर में क्या स्थित है माता जी के में? सावन भादो कड़ैया। माता जी का दूसरा मंदिर है मनसा पूर्ण करनी माता, मनसा पूर्ण करनी माता। और याद रखना दोस्तों, मनसा पूर्ण करनी माता का मंदिर है दुग्ध तलाई। कौन सा स्थान है? दुग्ध तलाई। और दुग्ध तलाई कहाँ है? पिछोला झील। कौन सी झील? पिछोला झील। और पिछोला झील कहाँ है मित्रों? उदयपुर। पिछोला झील उदयपुर। तो इनका दूसरा मंदिर कहाँ है साहब? मनसा पूर्ण करनी माता, दुग्ध तलाई पिछोला झील उदयपुर। और इनका तीसरा मंदिर है बाला किला। कौन सा किला? बाला किला। और बाला किला कहाँ है? अलवर। इनका तीसरा मंदिर कहाँ है? बाला किला अलवर। क्या बात है यार, आप लोग शेयर लाइक नहीं कर रहे कुछ भी। और इनका एक मंदिर और है करनी कोट, करनी कोट। और करनी कोट कहां पड़ता है? दाता रामगढ़, दाता रामगढ़। और दाता रामगढ़ कहाँ है? सीकर। करनी कोट कहां पड़ता है? दाता रामगढ़ सीकर। तो याद रखना ये करनी माता के क्या है सब मुख्य मंदिर। करनी माता के क्या है मुख्य मंदिर। दूसरा मंदिर मनसापूर्ण करनी माता दुग्ध तलाई पिछोला झील उदयपुर, बाला किला अलवर, करनी कोट दाता रामगढ़ सीकर। आज जो पढ़ा है उनके स्क्रीनशॉट ले लो और ये टॉपिक क्या हो गया है समाप्त।
चलो इसका लो। धन्यवाद दोस्तों, ये टॉपिक हो गया समाप्त। कल मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, तब तक देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।